नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Cricket With Narayan के साथ। तो गाइज हम हमेशा की तरह लेकर आए Cricket के तीन बड़े न्यूज़, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना।
Number one guys, Shikhar Dhawan ने इंटरनेशनल Cricket से अपनी रिटायरमेंट अनाउंस करने के बाद एक बड़ा स्टेटमेंट दिया। Shikhar Dhawan ने कहा कि काफी इंपॉर्टेंट होता है टर्न करना पेज और आगे जाना लाइफ में, और इसीलिए आज मैं अपनी रिटायरमेंट अनाउंस कर रहा हूँ इंटरनेशनल Cricket से और डोमेस्टिक Cricket से। आज से मैं गुड बाय बोल रहा हूँ अपने Cricket की जर्नी को, और मेरे हार्ट में काफी पीस है कि मैं काफी टाइम खेला अपने कंट्री के लिए, और मैं अब मेरे लाइफ के उस पॉइंट पर खड़ा हूँ जहाँ मैं अगर पीछे देखता हूँ तो मुझे सारे अपने memories दिखते हैं, और जब मैं आगे देखता हूँ तब मुझे एक नया वर्ल्ड दिखता है। और मेरा सिर्फ एक ही गोल था लाइफ का कि मैं India के लिए खेलना चाहता था, और होपफुली मैं ये कर पाया। और मैं काफी थैंकफुल हूँ Delhi and district cricket association के लिए, बीसीसीआई के लिए और मेरे फैंस के लिए। और इसीलिए मैं खुद को कहता रहता हूँ कि अब सैड नहीं होना है, India से नहीं खेल पाऊंगा, इसलिए हमेशा हैप्पी रहना है कि मैं अपने कंट्री के लिए खेल पाया। मेरे माइंड में सिर्फ एक ही गोल था कि मैं India से खेलना चाहता था और मैं वो अचीव कर पाया काफी सारे लोगों के वजह से, जिसमें सबसे पहले मेरी फैमिली आती है, फिर मेरे childhood coach Tarak Sinha sir और मदन शर्मा सर जिनके गाइडेंस में मैंने Cricket सीखी है, और उसके बाद मेरी पूरी टीम जिनके साथ मैं Cricket खेला हूँ इतने साल, और इससे मुझे काफी ज्यादा fame मिला, लव मिला और सपोर्ट मिला। Number two guys, Mohammad Shami ने Rohit Sharma को लेकर एक बड़ा स्टेटमेंट दिया। Mohammad Shami ने कहा कि सबसे बेस्ट थिंग Rohit Sharma की ये है कि वो काफी ज्यादा फ्रीडम देते हैं, सबसे सही नहीं निकले तो फिर उनके थोड़े से रिएक्शन बाहर आने लगते हैं, वो आपको बताते रहते हैं कि आपको ये करना था, ये चाहिए था, लेकिन फिर भी आप इस पर खरे नहीं उतर पाए तो फिर टीवी स्क्रीन पर आप उनके रिएक्शन देखते ही हो और फिर हमें बिना बोले ही सब कुछ पता चल जाता है। लेकिन वो हमेशा बॉलर फ्रेंडली कैप्टन रहे हैं, वो बॉलर्स को काफी अच्छे से मेंटेन करते हैं। अगर किसी बॉलर का दिन नहीं रहा तो वो काफी उनको बैक करते हैं, अगर किसी बॉलर का दिन नहीं रहा तो वो उसको काफी अच्छे से बैक करते हैं, और कोई भी बॉलर के लिए ये बड़ी बात हो जाती है। एज अ प्लेयर मुझे उनकी कैप्टनसी हमेशा से पसंद आई है और उनके अंडर खेलने में काफी मजा आता है। नंबर थ्री का Dinesh Karthik ने Jasprit Bumrah को लेकर एक बड़ा स्टेटमेंट दिया। Dinesh Karthik ने कहा कि Jasprit Bumrah जैसा बॉलर का फिटनेस है कंटिन्यूअसली मॉनिटर करना चाहिए टीम मैनेजमेंट ने, क्योंकि मैं हमेशा यही कहता हूँ कि वो एक कोहिनूर डायमंड है India टीम का, और एज अ प्लेयर उसे कंटिन्यूअसली प्रोटेक्ट करने की जरूरत है। उसे बस इंपॉर्टेंट मैचेस में ही खिलाना चाहिए, हमें बस उसे प्रोटेक्ट करना है और उसकी केयर करनी है और होप करना है कि वो ज्यादा लॉन्ग टाइम तक खेले India के लिए, क्योंकि जब भी Jasprit Bumrah खेलता है वो इम्पैक्ट डालता है, फिर चाहे वो कोई भी फॉर्मेट क्यों ना हो, और उसे कैप्टन बनाने में भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, सब कुछ राइट चीजें है उसके पास कैप्टन बनने के लिए, वो काम है और उसके पास मैच्योरिटी है। लेकिन हमें ये बात याद रखनी है कि वो एक फास्ट बॉलर है जो तीनों फॉर्मेट खेलता है India के लिए, और फास्ट बॉलर अगर सारे मैचेस खेलने लगा तो उसको इंजुरी होने की रिस्क काफी ज्यादा होती है, इसलिए सिलेक्टर उसे कैप्टन नहीं बना रहे हैं, क्योंकि डायमंड जैसे बॉलर को रिस्क में डालकर सारे मैचेस खिलाना ये बड़ा क्वेश्चन है सिलेक्टर्स के लिए।
चलिए गाइज आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।